Hey guys, welcome to my YouTube channel Friends, आज की स्यूडियो में हम आपको सिखाएंगे कि आप अपने computer या laptop के जरीए powerpoint में chart को कैसे animate कर सकते हैं आज हम आपको ये trick सिखाएंगे इससे पहले मैंने आपको mobile में photos को कैसे animate करते हैं ये already सिखा चुका हूँ आज हम powerpoint में chart को animate करना सिखाएंगे तो बगेरी times आए कि हम अपनी video की तरफ चलते हैं और यहां से मैं अपना Microsoft powerpoint open करता हूँ और first of all यहां से मैं new slide 8 करता हूँ आपने यहां से new slide 8 करना है और यहां से आप अपना design चूज़ कर सकते हैं यहां से मैं एक blank page select करता हूँ और यहां से इस page को मैं delete करता हूँ तो यहां पे हमारा एक ही page है और यहां पे हम एक chart बनाएंगे friends, Microsoft, PowerPoint में chart बनाने का option अल्रेड़ी मुझूद है आपने यहां से जाना है insert में और यहां से आप देख सकते हैं chart इस पे click कीजिए तो यहां पे आपको different shapes के charts आपको मिलेंगे यहां से आप column chart देख सकते हैं यहां से आप line chart देख सकते हैं और इससे नीचे भी आप देख सकते हैं pie, bar, area, different कुसम के charts आपको यहां पे मिलेंगे यहां से हम column पे work करेंगे और यहां से मैं यह वाला column select करता हूँ और यहां से आपने इसको ok करना है friends यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर कुछ data है और इन data's का chart यहां पर already बना हुआ है तो अगर आप चाहें तो यहां से इसमें changing कर सकते हैं for example यहां से मैं यह category 4 में थोड़ा सा changing करता हूँ यहां से यह वाला है category 4 तो यहां से मैं इसको करता हूँ 6 और यहां से मैं इसको close करता हूँ तो यहां पर आप देख सकते हैं इस chart का size बढ़ चुका है यहां से हमने इस data में increase किया था और यहां से मैं इसको close करता हूँ और उसके बाद अगर आप चाहे तो यहां से इसका shape भी change कर सकते हैं आप यहां पे देख सकते हैं यहां से मुझे ये वाला ही best लग रहा है तो मैं इसी को रहने देता हूँ और उसके बाद आपने इसको animate कैसे करना है उसके लिए आप आजाएए यहां से animations में और यहां से आप देख सकते हैं different किसम के animation आपको नजर आ रहे होंगे यहां पे यह animations आपके पूरे slide को animate करेंगे यहां आप पूरे slide पे animation देख सकते हैं तो यहां से हम just यह वाला select करते हैं, उसके बाद आपने यहां से इन बार को कैसे animate करना है, उसके लिए आपने आना है यहां से no animation में, और यहां पर आपको different custom के animations के options मिलेंगे, यहां से हम कुछ select करते हैं for example, तो यहां से आपको कुछ इस तरह से नज़र आएंगे, तो यहां पर आप देख सकते हैं, different custom के animations आपको मिलेंगे, और यहां पर अगर आप में wipe में आ जाओं, तो इसके भी different options हैं, तो यहां पर आप different custom animations देख सकते हैं, जो यहां पर मुझे पसंद है, वो यहां पर आप देख सकते हैं fly in है, और यहां पर आप देख सकते हैं by series, मुझे यह काफी पसंद है, तो यह कुछ इस तरह से work करेंगे, और यहां से आपने इसको save करना है, यहां पर आप देख सकते हैं, save face करके आप save कर सकते हैं, फ्रेंड्स इस तरह करके आप भी अपने Microsoft PowerPoint में चार्ट को animate कर सकते हैं, तो यह थी आज की वेडियो, उमीद करते हैं यह वेडियो आपको पसंद आई होगी, और अगर आपको इस तरह की मजीद वेडियो चाहिए, तो आप मुझे comment में लिख सकते हैं, thank you, best of love.